Hello friends, welcome to my channel Neema's corner और मैं हूं neema. कैसा लग रहा है मेरा ये makeup? आज मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है ग्रीन आई makeup, बहुत प्यारा मुझे ये लगा। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। अभी मैं नहा कर आई हूँ और आज मुझे बहुत सारी वीडियो शूट करनी है। तो सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी टोनर का, क्योंकि फेस वॉश किया था, उसके बाद हाइड्रेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यह है गुड वाइब्स का रोज़ ग्लो टोनर। रगड़ना नहीं है, हल्के से इसको अपने फेस पे अंदर की तरफ पुश कीजिए और एब्जॉर्ब होने दीजिए। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ DermDoc का फेस सीरम। ये बेसिकली था ब्लैमिश के लिए। मुझे फेस पे छोटे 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 ना स्पॉट से हो गए हैं, तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ आजकल। रगड़ना नहीं है, जैसे कि मैंने आपको बताया, हल्के हाथों से एब्जॉर्ब करने देना है। अब मैं यूज़ करूँगी फेस क्रीम का, वो है एल्प्स गुडनेस की Sandalwood Face Cream. साइज़ इसका छोटू सा है, ट्रैवलिंग के लिए बहुत सही है और कुछ नया ट्राई करना चाहते हो तो टेस्टिंग के लिए भी बहुत सही है। सनस्क्रीन मुझे मेरा मिल नहीं रहा था तो मैंने बच्चों वाला ट्राई कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। मैं बच्चों वाले प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। मैं अपनी बेटी का फेस वॉश भी बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। यह है वाओ स्किन साइंस का किड्स एस पी एफ थर्टी के साथ सनस्क्रीन। देखो सनस्क्रीन ज़रूर लगाओ, घर पे लगाओ चाहे बाहर जा रहे हो तो लगाओ, पर सनस्क्रीन ज़रूर लगाइए। आज मैं यूज़ कर रही हूँ प्राइमर के प्लेस पे प्राइमर ऑयल का। फर्स्ट इंप्रेशन होने वाला है ये, मैंने अभी तक इसे यूज़ नहीं किया है। यह है Stay Quirky का प्राइमर ऑयल। फर्स्ट टाइम मैं इसे ट्राई कर रही हूँ। अब क्योंकि मैंने फेस पे अभी बहुत कुछ अपना अच्छा स्किन केयर किया है तो मुझे इसे बहुत थोड़ा सा लेना था, बट मुझे पता नहीं था। मैंने इसे चार से पाँच ड्रॉप लिया है। बहुत ज़्यादा स्टिकी इसने मेरे फेस को नहीं किया। मैंने इसका टेक्सचर चेक किया तो ये ऑयली ही था। तो ये आप देख सकते हो मेरे फेस आपको थोड़ा सा ऑयली लगेगा, बट इसको लगाने के बाद मेरा फाउंडेशन इतने अच्छे से ब्लेंड हो गया ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। बहुत अच्छे से इसने एक बेस दे दिया और फाउंडेशन बहुत मक्खन मलाई की तरह ब्लेंड हो गया। तो आप प्राइमर ऑयल को बिल्कुल ट्राई कर सकते हो अगर आपकी स्किन ड्राई है। देखो ड्राई स्किन वालों के लिए तो ये बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है। अब मैं यूज़ करने वाली हूँ फाउंडेशन का। यह है लोटस का इको स्टे फाउंडेशन। ये मेरा ख़त्म होने वाला है। इसकी कवरेज बहुत अच्छी है, जी हाँ बहुत अच्छी है, बट इसे आप ब्लेंड कर सकते हो ब्लेंडर की मदद से भी। मैं इसे आज फिंगर की मदद से ही ब्लेंड करने वाली हूँ, मैं कोई ब्रश वगैरह की मदद से ब्लेंड नहीं करने वाली हूँ। तो ब्लेंड आप कैसे भी कर सकते हो। मैं इसे अपनी आईलिड पे भी लगा लूँगी थोड़ा थोड़ा सा और अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ये देखो आप कवरेज, कवरेज आप मेरी लिप्स पे देख सकते हो, मतलब बहुत सही। बट क्योंकि मैंने प्राइमर ऑयल को यूज़ किया था तो मुझे थोड़ा सा स्टिकी स्टिकी फील हो रहा है, तो कॉम्पैक्ट बहुत अच्छे से दबा के यूज़ करना पड़ रहा है मुझे इसके साथ। तो ये आप देख सकते हो अच्छे से मैं कॉम्पैक्ट को यूज़ करूँगी। कॉम्पैक्ट के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ पर्पल का कॉम्पैक्ट। ये भी आपको एस पी एफ के साथ मिलता है। और थोड़ा सा आपको अभी मेरा फेस ना वाइट लग रहा होगा भूतों वाला, बट कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल सेट हो जाएगा तो इतना वाइट नहीं लगेगा, मतलब मैं भूतनी नहीं लगूंगी आपको, <laughs> टेंशन मत लो। तो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। मेरा ये कॉम्पैक्ट ख़त्म होने वाला है, मैं इसे इतना ज़्यादा यूज़ करती हूँ रेगुलर यूज़ के लिए। जब मुझे कभी बेस वेस नहीं भी लगाना होता तो भी मैं कॉम्पैक्ट के लिए इसे ही यूज़ करती हूँ। बहुत सही कॉम्पैक्ट मुझे ये लगता है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ कॉन्टोरिंग के लिए फर्स्ट टाइम। यह है शुगर की पैलेट। इसमें आपको एक ब्लश मिलता है, एक कॉन्टोरिंग शेड मिलता है और एक हाइलाइटर मिलता है। फर्स्ट टाइम मैं इसे ट्राई कर रही हूँ। तो मैं इसका कॉन्टोरिंग शेड लूँगी। पाउडर कॉन्टोरिंग है बेसिकली ये, ये आप देख सकते हो, बहुत सही मुझे लगती है। क्रीम कॉन्टोरिंग थोड़ी सी हार्श लगती है फेस पे, रेगुलर यूज़ करने के लिए पाउडर कॉन्टोरिंग बेस्ट है। मेरे पास एक वेट एंड वाइल्ड का भी पैलेट है, वो मैंने आपको बहुत वीडियोस में दिखाया है। तो अब मैंने दूसरा मंगवा लिया। मैंने कहा यार लोग बोलेंगे कि <laughs> एक ही यूज़ करती रहती है, तो इसलिए मैंने इस बार दूसरा मंगवाया है। यह है शुगर का कॉन्टोरिंग पैलेट। अब देखोगे ना, अब जब मैंने कॉन्टोरिंग करी है तो मेरा नीचे की तरफ भी थोड़ा सा डार्क हो गया है। तो मैं क्या करूँगी, एक ट्रिक अपनाऊंगी, जो कॉम्पैक्ट है ना उसे अपने कॉन्टोरिंग से नीचे एक इस तरीके से लाइन बना लूँगी। इससे क्या हुआ, मेरी कॉन्टोरिंग बिल्कुल क्लियर दिखने लग गई है। तो जब भी आप कॉन्टोरिंग करते हो ना, एक बार नीचे से उसे थोड़ा सा क्लीन अप कर लो ताकि आपकी कॉन्टोरिंग बिल्कुल क्लीन दिखे। ब्लश के लिए मैं इसी पैलेट का यूज़ करूँगी ब्लश, बट अभी नहीं, पहले आई makeup यूज़ करते हैं, मज़ा आएगा। <laughs> आईज़ के लिए मैं आज किसी भी ब्रश का यूज़ नहीं करने वाली हूँ। ये है रेवोल्यूशन का टैमिक्स, आई थिंक यही नाम है इसका। इस पैलेट को यूज़ करने वाली हूँ, फर्स्ट टाइम मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। इसके जो शेड्स हैं ना, ये इतने कलरफुल हैं कि मैं आपको क्या बताऊँ, मतलब हर एक कलर ज़रूरी होता है वाली बात हो गई है। तो ये इसका मैं ग्रीन कलर ले रही हूँ, पैरेट ग्रीन, और इसे फिंगर की मदद से लगा रही हूँ। देखो पिगमेंटेशन देखो इसकी क्या गजब है। और मैंने आज अपना आई makeup फिंगर की मदद से ही किया है, ब्रश व्रश को यूज़ नहीं किया है और बहुत गजब निकल के आया है ये। ये आप देख सकते हो, मैंने पैरेट ग्रीन कलर को लिया है, दोनों आईलिड पे मैं अच्छे से लगा लूँगी। और मेरा मन आज कर रहा था थोड़ा सा ग्लिटर करने का, मतलब चमको डिटर्जेंट पाउडर से नहाने का, तो मैंने अपने आईज़ पे आज ग्लिटर को यूज़ किया है। ये जो मैंने शेड यूज़ किया है ये शिमर था। अब मैं लगाऊंगी ग्लिटर, मेरा मन कर रहा है आज ग्लिटर लगाने का, चमकने का। <laughs> तो अब मैं ग्लिटर के लिए यूज़ करने वाली हूँ ब्यूटी ग्लेज के कलर बोर्ड पैलेट। इसमें से ये मैं पैरेट ग्रीन कलर लूँगी। ये आप देख सकते हो पिगमेंटेशन इसकी। बस इसे मैंने अपने आई शेडो के ऊपर प्लेस कर लेना, कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, कोई ब्रश की ज़रूरत नहीं है, कोई ग्लू की ज़रूरत नहीं है आपको। इस पैलेट का रिव्यू मैंने अपने अमेज़ॉन हॉल में आई थिंक शेयर किया है, आप जाके वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, या इसका लिंक मिलेगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वैसे सभी प्रोडक्ट के दे दूँगी आपको लिंक में। तो बस आपने फिंगर की मदद से प्लेस कर लेना है। ये बिल्कुल फॉल आउट भी नहीं हो रहे, ये बिल्कुल ग्लू की ज़रूरत भी नहीं है इनको, तो बहुत सही। लाइनर के लिए मैं आज ग्रीन कलर का आईलाइनर यूज़ करने वाली हूँ। एन वाई बे शक्ति आईलाइनर का मैंने ग्रीन कलर आज यूज़ किया है, बहुत अच्छा लग रहा है। लाइट ग्रीन कलर का आई शेडो और ग्रीन कलर का लाइनर बहुत अच्छा लग रहा था। मस्कारा के लिए मैंने पर्पल का मस्कारा यूज़ किया है। मैंने आज कोई फॉल्स आई लैशेज़ नहीं लगाई हैं, इसने मेरी नेचुरल आई लैशेज़ को बहुत अच्छा वॉल्यूम दे दिया है। नीचे की तरफ जब मैं लगाती हूँ ना तो मुझे थोड़ा सा डर लगता है कि आँख में घुस जाए, जैसे अभी भी घुस गया था मेरी आँख में, तो बड़ा कॉन्शियस होकर लगाना पड़ता है, नहीं तो मेरे आंसू वाँसू बहुत जल्दी आ जाते हैं और पूरे makeup का सत्यानाश हो जाता है। तो आई makeup मेरा हो चुका है। नीचे की तरफ मैं काजल लगाऊंगी प्लम का।
अब लिपस्टिक के लिए मैं आज यूज़ करने वाली हूँ मेबलिन की लिपस्टिक। ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा। येस, ये वन ऑफ माई फेवरेट है। मेबलिन की सुपर स्टे लिपस्टिक है ये। शेड है इसका ट्वेंटी। ये थोड़ी सी ना मैरूनिश रेड है, रेड नहीं है, मैरून शेड अगर आप बहुत लगाते हो तो ये आपको बहुत पसंद आएगा। इसका शेड है ट्वेंटी पायोनियर, आई थिंक यही नाम है इसका। तो बहुत प्यारी लुक आई है इसकी, देख सकते हो आप। अब मैं यूज़ करूँगी ब्लश। ब्लश के लिए मैं वही शुगर का पैलेट यूज़ कर रही हूँ, बट मुझे इसका ब्लश बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड नहीं लगा। जी हाँ, मतलब नेचुरल लुक है, बट जो गुलाबों वाली फील होती है ना, वो नहीं आई इसमें। <laughs> ये बहुत ही नेचुरल पीच कलर का ब्लश है, अच्छा लग रहा था, बट आपको शायद कैमरे में उतना ज़्यादा नहीं दिखेगा, सामने से देखोगे तो ज़रूर दिखेगा। बट हाँ, अच्छा ब्लश था। हाइलाइटर और कॉन्टोरिंग कलर्स मुझे इसके ज़्यादा अच्छे लगे ब्लश के मुकाबले। इसमें जो दूसरा पैलेट आता ना, उसका आई थिंक ब्लश थोड़ा पिंकी पिंकी सा है, ये वाला थोड़ा सा पीच पीच सा था। अब मैं यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर का हाइलाइटर। आप देखो हाइलाइटर इसका बहुत पिगमेंटेड है, बहुत ज़्यादा। फिंगर की मदद से मैंने लगा लिया और देखो इसने मेरे फेस पे हज़ार वॉट का बल्ब जला दिया। <laughs> बहुत सही वो है इसकी पिगमेंटेशन। और बस मेरा makeup होने वाला है पूरा। अब लगाऊंगी मैं बिंदी, तब तक मेरे बाल भी सूख गए हैं और मैं कोई हेयर स्टाइल वगैरह नहीं बनाने वाली हूँ क्योंकि मेरे बाल पूरी तरीके से सूखे नहीं थे, तो इसलिए सिंपल मैं बाल खोल लूँगी। बिंदी लगा लेती हूँ ग्रीन कलर की। ज्वेलरी मैं पहनूंगी आज मानिक के ज्वेलर्स की ज्वेलरी है ये, जो कि कई लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई। अच्छा, मैं सिंदूर की बात करूँ तो मैं यूज़ कर रही हूँ कलर बार का लिक्विड सिंदूर। इसको तो मैं बिल्कुल आपको रिकमेंड करूँगी क्योंकि गर्मियों में ना कई लड़कियाँ कमेंट करती हैं कि भाई हम सिंदूर लगाते हैं और वो पूरा बह जाता है। पाउडर सिंदूर के साथ हमेशा ये प्रॉब्लम होती है, तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम होती है तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। मैं इसे लगाती हूँ, नहीं बहता है ये, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। makeup फिक्स करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Faces Canada का makeup फिक्सर, क्योंकि मैंने आईज़ पे makeup कर रखा है, ग्लिटर व्लिटर लगा रखा है, तो या तो आप अपने हाथों से कवर कर सकते हो या फिर आप क्या कर सकते हो, थोड़ा दूर से स्प्रे करो। नेल पेंट मैंने लगाया है Stay Quirky का, इसका भी लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसका शेड मैं आपको बता देती हूँ, इसका शेड है ज़ीरो वन। और ये हो चुका है मेरा makeup पूरा। कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ज्वेलरी के साथ ये ड्रेस बहुत अच्छी लग रही है। ये है मानिक के ज्वेलर्स की ज्वेलरी। अगर इसका भी लिंक मिलेगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। कैसी लग रही हूँ मैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you, thanks for watching. मुझे ये makeup लुक बहुत मस्त लग रहा है। Thanks for watching, bye.